हाँ, तो अनिवार्य हिंदी का लास्ट चैप्टर, और आपको भी ये बात सुनकर बहुत खुशी हो रही होगी कि अपनी पूरी बुक कंप्लीट हो गई। और जिसके पास में दिमाग है, दिमाग तो सबके पास में है, लेकिन जो यूज़ करता है, वाकई जो स्मार्ट स्टडी करता है, जो स्मार्ट माइंड यूज़ करता है, उसे ये पता है कि अनिवार्य हिंदी, कंपलसरी हिंदी का जो पेपर है वो भी 80 नंबर का पेपर है, ठीक है। और मेन सब्जेक्ट का पेपर भी 80 मार्क्स का पेपर है। 80 नंबर का पेपर बहुत कम मेहनत में 80 नंबर लाए जा सकते हैं, बहुत ही कम मेहनत में। और बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, चाहे आप हिस्ट्री पढ़ो, चाहे फिजिक्स पढ़ो, चाहे केमिस्ट्री पढ़ो, चाहे पॉलिटिकल साइंस पढ़ो, इकोनॉमिक्स पढ़ो, एक, एक भी चैप्टर पढ़ते हो तो तुम्हारी हालत ख़राब हो जाती है, सभी की हो जाती है, इतने ज़बरदस्त चैप्टर होते हैं। और ये वो का वो 80 नंबर का वेटेज बहुत ही ज़्यादा कम मेहनत में आराम से। अब भी अगर मैंने सारे एक एक चैप्टर करना क्या है, 1 से लेके 18 तक जो चैप्टर अपलोड किए हैं, काव्य खंड के और इसके गद्य खंड के दोनों के, गद्य पद्य दोनों के, इन 18 के 18 चैप्टर को सिर्फ सुनना है। और जैसे गद्य के अपने तीन तीन वीडियो बनाए तो इसके तो बन गए आपके, सॉरी कितने चैप्टर थे इसमें, इसके तो बन जाएंगे शायद नौ, नौ दस उसमें होंगे, तो इसके थ्री थ्री तो बन गए अपने <clears throat> गद्य में तो बन गए हर चैप्टर के तीन तीन वीडियो, तीन क्लास। और इसके जो 8-9 चैप्टर थे उसके बने दो दो क्लास, ठीक है। अगर मैं दोनों नाइन नाइन मान लेता हूँ तो 18 तो ये और 27 ये, ठीक है, 15 और 1 मतलब 45 क्लास आपकी अनिवार्य हिंदी की, 45 क्लास है, 45 वीडियो बने हैं। इनको करना क्या है, सिर्फ सुनना है, बस सामने रखो और उसको बस आराम से, बिल्कुल ध्यान आपका एक जगह होना चाहिए। और पूरे चैप्टर के, जैसे मैंने कहा ना आपको तीनों वीडियो देखने चाहिए, तीनों से ही पूरी चीज़ रट जाएगी। पहले पार्ट का सार पढ़ा, फिर उसकी व्याख्या पढ़ी, फिर उसके प्रश्न उत्तर तो एकदम रट से गए, जुबां पे हो गए, तो हो गए ना तीनों की तैयारी, <clears throat> पूरा चैप्टर आपके जुबां पे हो गया। और बहुत ही कम मेहनत, 45 वीडियो के अगर आप, मैं कहता हूँ कि ढंग से पकड़ लेके बैठोगे तो 2 दिन में ख़त्म हो जाएंगे। एक बार फिर से, फिर एक, मतलब एग्जाम से पहले 4-5 बार देख लेना बस इनको, लिखना कुछ भी नहीं, सिर्फ सुनना है। टाइम निकाला कि चलिए फिर आज 5 चैप्टर करते हैं, 5 चैप्टर लेके बैठ जाओ, चार तीन चार घंटे के अंदर कंप्लीट हो जाएंगे। एक चैप्टर ओवरऑल मिला के 40-50 मिनट का एक, एक चैप्टर है, कोई 10 मिनट की पार्ट्स आ रहे हैं और 20-25 मिनट की वो है व्याख्या, और इतनी 15-20 की, मतलब कुल मिला के 40-50 मिनट का एक, एक वीडियो है, एक चैप्टर। तो मतलब लगभग 4 घंटे में, और स्पीड कर लो बोले 3 घंटे में 5 चैप्टर किए जा सकते हैं। इतना ज़बरदस्त तरीका आप अप्लाई कर लो तो बहुत बढ़िया हो जाएगा आपके लिए। बाकी तो आप समझते हो। <clears throat> देखो चैप्टर नंबर 18 है, श्रम विभाजन और जाति प्रथा, बाबा साहेब भीमराव अम्बेडकर साहब के द्वारा लिखा गया है। पाठ का सार एक मिनट समझेंगे और फिर अपन इसके चैप्टर के व्याख्या पढ़ेंगे, फिर क्वेश्चन आंसर करेंगे। बाबा साहब भीमराव अम्बेडकर साहब के बारे में तो ज़्यादा कहने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा टैलेंटेड संविधान के निर्माता, सब बातें अपन जान चुके हैं। और इन्होंने हमेशा ऐसे ही छुआछूत, जाति प्रथा, जो नीची जा, नीची जाति के लोग उनको ऊपर लाना, उनके साथ बिल्कुल ये अनटचेबिलिटी, इन सब के लिए इन्होंने प्रयास किए और रिजर्वेशन आरक्षण भी दिलाया उनको, उनके लिए भला भी किया। ये बहुत सारी बातें हैं, हम इनके बारे में बहुत कुछ जानते हैं, पॉलिटिकल साइंस में बहुत पढ़ा इनके बारे में, जितना पढ़े उतना कम है। पाठ सार, प्रस्तुत पाठ डॉक्टर अम्बेडकर, अम्बेडकर साहब के प्रसिद्ध भाषण एनिहिलेशन ऑफ कास्ट 1936 के अंदर जो लिखा गया था, उसके ललई सिंह यादव द्वारा जाति भेद का उच्छेद नाम से हिंदी में रूपांतरित अंश के दो प्रकरणों के तौर पर हैं। ठीक है, सीधा एक क्वेश्चन तैयार हो गया कि इस भाषण का क्या नाम था, तो एनिहिलेशन ऑफ कास्ट 1936 के अंदर। ठीक है, और ललई सिंह यादव द्वारा जाति भेद का उच्छेद इस नाम से हिंदी में रूपांतरित अंश के दो प्रकरणों के तौर पर है। फिर ये भाषण जाति पांति को तोड़कर मंडल यानी लाहौर के 1936 में होने वाले सम्मेलन के अध्यक्षीय भाषण के रूप में तैयार किया गया था। ठीक है, पर कुछ कारणवश ये सम्मेलन स्थगित हो गया। हालांकि पॉलिटिकल साइंस की बातें हैं, कभी और करेंगे। सम्मेलन स्थगित हो गया, बाद में अम्बेडकर ने इसे स्वतंत्र पुस्तिका के रूप में प्रकाशित और वितरित कराया। ठीक है, अब बात करते हैं श्रम विभाजन और जाति प्रथा की, क्या है मतलब इसमें। तो जाति आधारित श्रम विभाजन का ये दुर्भाग्यपूर्ण है। देखो, जाति आधारित श्रम नहीं होना चाहिए, ऐसा कास्ट में मत बांटो आप श्रम को कि भाई ये इस जाति का है तो इसको ये काम करना पड़ेगा, ठीक है, ये इस जाति का इसको ये काम करना पड़ेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर उसमें काबिलियत तो कुछ भी कर सकता है, ऐसा रखो। ऐसा नहीं होना चाहिए कि भाई इस जाति का इसको फिक्स काम है कि बस इसको जूतों के पॉलिश करना, जूतों की सिलाई करना, यही काम है, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो विभाजन ये शब्द दुर्भाग्यपूर्ण है कि आज के युग में भी जातिवाद के समर्थकों की कोई कमी नहीं है, आज के युग में भी। ठीक है, वे कार्यकुशल के लिए श्रम विभाजन को आवश्यक मानते हैं और श्रम विभाजन पर आधारित जाति प्रथा को भी उचित मानते हैं। उचित मानते हैं, वो कहते हैं कि नहीं, श्रम आधारित श्रम विभाजन सही है, श्रम जाति पर आधारित श्रम होना चाहिए, वो ऐसे मानते हैं। तो श्रम विभाजन सभ्य समाज में आवश्यक तो होता है। हाँ, श्रम का विभाजन तो अच्छी बात है कि भाई ये ये बच्चों का काम नहीं है, ये बड़ों का काम है, ये महिलाओं का काम है, ठीक है, अच्छी बात है। ये या फिर ऐसा कि ये इतना स्किल होगा तो ये काम कर पाएगा, इसके लिए इतना एजुकेटेड होना पड़ता है, वो ठीक है, वो अच्छे समाज की पहचान है कि आप में काबिलियत के अनुसार आपको काम मिल जाएगा। लेकिन भारत में श्रमिकों को विभिन्न वर्गों में कि भाई इस वर्ग का यही काम करेगा, वो गलत है। वो अस्वाभाविक रूप से बांटकर एक दूसरे को ऊंचा नीचा भी दिखा जाता है ना, वो नहीं होना चाहिए। एक तो ये। फिर अस्वाभाविक विभाजन जाति, अस्वाभाविक विभाजन जाति का मतलब कि प्रथा पर आधारित श्रम विभाजन न तो स्वाभाविक है और न ही मनुष्य की रुचि पर आधारित है। इसमें किसी को अपना पेशा स्वयं चुनने की आज़ादी नहीं है। ठीक है, किसी आदमी का पेशा उसके माता पिता के सामाजिक पेशा का मतलब ये होता है काम करना, ठीक है, कि उसको अपने इच्छा से वो काम नहीं कर सकता, कोई बिजनेस नहीं कर सकता, अपनी इच्छा से कोई काम नौकरी नहीं कर सकता। उसको फिक्स है कि तेरे खानदान में जो तू काम करता आ रहा है पीढ़ियाँ तो पीढ़ियाँ वही काम करना पड़ेगा, वो गलत है।
ठीक है, उसका आज़ादी नहीं है। हालांकि आजकल तो बहुत ठीक हो गया, सब कुछ ठीक है, लेकिन ये पहले की बातें हैं। किसी आदमी का पेशा उसके माता पिता के सामाजिक स्तर के अनुसार निर्धारित कर दिया जाता है। इसमें मनुष्य के प्रशिक्षण तथा निजी क्षमता का विचार ही नहीं होता, उससे कोई पूछता ही नहीं है। अब उसमें उसका प्रशिक्षण होना चाहिए, उसकी ट्रेनिंग होनी चाहिए, उसमें कैपेसिटी उतनी कैपेसिटी है तो फिर वो उस फील्ड को छोड़ के दूसरे में भी जा सकता है, कोई बंधन थोड़ी है, बंधन नहीं होना चाहिए। दोषपूर्ण व्यवस्था, हर चीज़ को मैंने हेडिंग में लगा लगा के समझा आपको कि जाति प्रथा द्वारा किसी के पेशे का पहले से निश्चित कर देना तथा उसने जीवन भर उसी पेशे में बांध देना बहुत बड़ा दोषपूर्ण है। कह दिया साहब ये इस इसमें जन्म हुआ था इसका तो इसी इसको यही काम करना पड़ेगा, जबकि वो कैपेबल है, दूसरा काम भी कर सकता है, डॉक्टर भी बन सकता है, लेकिन नहीं बनने दिया जा रहा उसको, ठीक है। तो वह पेशा बदल नहीं सकता, चाहे उस पेशे में रहकर उसको भूखे मरना पड़े। पैतृक पेशे को छोड़ने तथा अन्य पेशा अपनाने की अनुमति न देकर जाति प्रथा बेरोजगारी बढ़ाने में भी सहायक है। इससे बेरोजगारी बढ़ती है। कैसे? कि उसका मन नहीं लगता काम करने के लिए, जबकि उसका काम कुछ और करने के लिए करता है, जबकि उसको ये फिक्स कर दिया गया कि नहीं आपको चूड़ी कारखाने में काम करना तो चूड़ी मेकिंग का ही काम करना पड़ेगा, बस आपको खानदानी काम है बोले। अगर ऐसा बांध दिया जाए, बंदिश कर दिया कि ये काम आपको बर्तन बनाने का तो बर्तन ही बनाएंगे, या आप जूतियाँ बनाएंगे तो जूती बनाएंगे, ये काम फिक्स नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा होगा तो बंदिश में रहेगा, बेरोजगारी बढ़ेगी, तो काम काम करने का मन नहीं करेगा, और वो मतलब जहाँ पर अपना दिमाग और मन काम नहीं करता हो तो फिर वो काम होता भी नहीं है। तो पेशे की बाध्यता नहीं होनी चाहिए। पेशे की बाध्यता श्रम विभाजन की दृष्टि से जाति प्रथा में गंभीर दोष है। निर्धारित पेशे को अरुचि और व्यवस्था से करने के कारण लोग कार्यकुशल नहीं बन पाते। वो कार्यकुशल कैसे बनेंगे? तो उनका मन नहीं करेगा, वो स्किल अपना स्किल डेवलपमेंट नहीं करेंगे, वो छोड़ देंगे रहने दो यार, इससे अधिक क्षति होती है, नुकसान होता है। फिर मेरी कल्पना का आदर्श समाज, ठीक है, तो आदर्श समाज इसके अलग अलग पढ़ेंगे अपन। आज जाति प्रथा में मुक्त एक आदर्श समाज की जरूरत है। आदर्श समाज स्वतंत्रता, समता और भ्रातृत्व पर आधारित होना चाहिए। आदर्श समाज में वांछित परिवर्तन की स्वतंत्रता होना आवश्यक है। बिल्कुल परिवर्तन की स्वतंत्रता की वो जो चाहे वो कर सकता है, छूट है। अगर उसके पास में उतना क्वालिफिकेशन है तो अपने अकॉर्डिंग क्वालिफिकेशन कर लेगा वो। इसमें सबको मिलकर सबके हितों का संपादन तथा उसकी रक्षा करनी चाहिए। लोगों में एक दूसरे से दूध पानी के समान, जैसे दूध में पानी मिला दिया जाता है तो दूध ही नजर आता है, पानी नजर नहीं आता, एकदम इक्वल हो जाते हैं दोनों, ठीक है। तो वैसा मेल होना चाहिए, संपर्क रखना चाहिए, एक दूसरे भाईचारा होना चाहिए। यही तो लोकतंत्र है, डेमोक्रेसी यही तो है, ठीक है। तो लोकतंत्र आने के बाद में छुआछूत, ऊंच नीच ये सब भेदभाव मिट गए हैं। अब तो काफ़ी रिजर्वेशन भी मिल गया है, गरीबों को ऊपर भी लाया जा रहा है, एजुकेशन में भी फ्री ऑफ एजुकेशन मिल रहा है, सब सुविधाएं हैं। लोकतंत्र एक शासन व्यवस्था ही नहीं है, अपितु सामूहिक जीवनचर्या का एक रीति भी है। लोकतंत्र का मतलब ये नहीं है कि चलो फिर राजा महाराजा राज हट गया, लोकतंत्र आ गया, अब चुनाव होते हैं, हम नेता चुन लेते हैं, लोकतंत्र। लोकतंत्र एक शासन ही नहीं है, लोकतंत्र एक जीवनचर्या की निजी रीति भी है कि कौन गरीब है, कुछ किसका भला करना है, कौन परेशान है, उसको जीवनचर्या के में बदलाव करें, सुधार, उसकी लाइफस्टाइल अच्छी करें, ये सब सिस्टम लोकतंत्र में होता है, ठीक है। और देखा भी होगा, गरीबों के लिए एक मकान बना के देती है सरकार, गरीबों को खाना भी फ्री है, अन्न भी फ्री है, बहुत पढ़ाई उनके बच्चों को एजुकेशन फ्री है, तो हर तरह से यही तो लोकतंत्र है।
स्वतंत्रता की जाति प्रथा के समर्थक जीवन, शरीर और संपत्ति की सुरक्षा की स्वतंत्रता के अधिकार को तो मानते हैं, परंतु मनुष्य के लक्षण एवं प्रभावशाली प्रयोग की स्वतंत्रता देने का जल्दी तैयार नहीं होते। मतलब कि वो ये तो मानते हैं कि स्वतंत्र अधिकार को तो मानते हैं, परंतु मनुष्य के लक्षण और प्रभावशाली प्रयोग, मतलब उसको छूट कि भाई ये काम कर सकता है, ये जो छूट है उसमें हानि करते हो, उसको देने में थोड़े जल्दी हानि करते तैयार नहीं होते। इसका अर्थ ये है कि मनुष्य को अपना व्यवसाय चुनने की स्वतंत्रता न होना सामाजिक दासता में जकड़े रखती है। अगर आप मनुष्य को अपना काम धंधा व्यवसाय करने की छूट नहीं दोगे, वो अगर आज़ादी नहीं दोगे, तो फिर वो दासता का मतलब गुलामी, गुलामी में जकड़ जाएगा, हमेशा लोगों के गुलाम बन के रहेगा। जबकि हट्टा कट्टा नौजवान है, वो कुछ भी कर सकता है, दिमाग से माइंडेड है, वो कुछ भी कर सकता है, फिर भी उसको अपना व्यवसाय नहीं चुनने दिया जाएगा, नहीं आप तो खानदानी वही काम करो, तो फिर दासता में जकड़ा रहेगा, ठीक है। और ये चीज़ है। फिर समता अपन पढ़ेंगे, समता का मतलब इक्वलिटी। तो देखो समता के आलोचक मानते हैं कि सभी मनुष्य समान नहीं होते। जो समता के आलोचक है ना, वो ये मानते हैं कि नहीं इक्वलिटी नहीं है साहब, इक्वलिटी कैसे रख देंगे, मनुष्य समान होते ही नहीं है। लेकिन एक बात बताओ, मनुष्य की कार्य क्षमता तीन बातों पर निर्भर करती है। कार्य क्षमता मतलब आप जैसे अपन कोई भी काम कर रहे हैं तो हमारी कार्य क्षमता तीन बातों पर काम करेगी। शारीरिक वंश परंपरा, मतलब पहली बात तो ये है कि फिजिकली भी हम फिट रहने चाहिए, मेन चीज़ है, क्योंकि अकॉर्डिंग टू फिजिकल हम काम कर पाएंगे। अगर विकलांग है कोई और है तो वो चीज़ अलग होती है। तो शारीरिक वंश परंपरा वो एक तो ये, दूसरी सामाजिक उत्तराधिकार अर्थात माता पिता की कल्याण कामना, शिक्षा और वैज्ञानिक ज्ञानार्जन आदि जो समाज में परंपरा से प्राप्त होते हैं तथा सभ्य लोगों को जंगली लोगों से अधिक सक्षम बनाता है, ये बात तो है, ठीक है। और तीसरी मनुष्य के अपने प्रयत्न, तीनों ही है। पहला समझ में आ गया। दूसरा सामाजिक उत्तराधिकार, यानी कि माता पिता की कल्याण क्या काम होता है, मैंने माता पिता ये भी सिस्टम होता है उनके सक्सेसर या फिर माता पिता उन बच्चे को क्या आशीर्वाद देते हैं, कैसा एजुकेशन करवाते हैं, वो भी ठीक है। क्योंकि अगर जो बंदा पढ़ लिख लेगा, जो साइंस पढ़ लेगा, वो विज्ञान पढ़ लेगा, एजुकेशन कर लेगा, तो वो अपना अलग अलग फील्ड चुन लेगा, उसकी कैपेबिलिटी बढ़ जाएगी। और तीसरा खुद का प्रयत्न भी होता है, आपका एडमिशन करवा दिया पेरेंट्स ने, लेकिन आपने उसके ऊपर कितना प्रयत्न किया तभी सक्सेस मिलती है। तो इन तीनों दृष्टि मनुष्य समान नहीं होते, ये बात तो है, ठीक है। आगे व्याख्या में वो अच्छे समझ में आ जाएगी बातें। समान अवसर के लाभ, मनुष्य का प्रथम दो बातों के आधार पर, मनुष्य का प्रथम दो बातों के आधार पर मनुष्य के साथ असमान व्यवहार उचित नहीं हो सकता, प्रथम दो बातों पर, ठीक है। इस प्रकार तो जिनको इस पर तो देखो कोई भेदभाव नहीं है, ये तो अपने प्रयत्न है, इन दो के ऊपर भेदभाव नहीं हो सकते, फर्स्ट और सेकंड पर, ठीक है। कि भाई जैसे कोई इंसान है उसमें ये गुण ना हो, जैसे वो ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं है, उसके पास में साइंस विज्ञान नहीं पढ़ा हुआ, वो एजुकेशन नहीं है, उसमें साइंटिफिक फैक्ट वाला मतलब साइंटिफिक नॉलेज नहीं है, तो क्या उसका उसके साथ में शोषण होगा क्या? ठीक है, कोई पढ़ा लिखा नहीं है तो क्या उसके साथ आप शोषण करोगे? नहीं कर सकते, उसकी भी समानता का होना चाहिए, समान अधिकार है उसका भी, ठीक है। तो ये चीज़ है कि मनुष्य के प्रथम दो बातों के आधार पर मनुष्य के साथ असमान व्यवहार उचित नहीं हो सकता। इस प्रकार तो जिनको उत्तम कुल, शिक्षा, पारिवारिक स्थिति, पैतृक संपदा और व्यवसायिक प्रतिष्ठा का लाभ प्राप्त होगा वही आगे निकल जाएंगे। फिर तो आप कह दो साहब ये वाला जिसके पास ये वो आगे बढ़ता वो तो ठीक है, लेकिन ऐसा थोड़ी आप भेदभाव करोगे।
क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग सब उसको मिल जानी चाहिए, वो तो ठीक है, क्योंकि खुद के प्रयत्न तो होंगे ही होंगे जो वो चीज़ है, लेकिन आप उसके ऐसा तो है नहीं कि आप उसके साथ में भेदभाव करोगे, भेदभाव नहीं कर सकते, उसको भी जीने का हक है। पूर्ण सुविधा प्राप्त वर्ग को उत्तम व्यवहार का हकदार मानने का निर्णय निष्पक्ष नहीं हो सकता। मनुष्य मनुष्य के असमान व्यवहार को यदि तीसरे आधार पर उचित माना जा सकता है तो पहले दो आधारों पर उसके साथ में असमान व्यवहार को अनुचित मानना चाहिए। अपने सदस्यों को अधिकतम समाज उपयोगी बनाने के लिए उस उनको आरंभ से ही समान अवसर हैं और समान व्यवहार उपलब्ध कराया जाना चाहिए, सबको समान व्यवहार, ठीक है। हाँ वो ठीक है कि जो जिसको जो पोस्ट मिली है वो अच्छी बात है, वो अपनी क्वालिफिकेशन अकॉर्डिंग मिल जाएगी, लेकिन वे समान होना चाहिए अधिकार कि आप अच्छी एक ही कॉलेज में पढ़ सकते हो, एक ही स्कूल में पढ़ सकते हो, सब बातें होनी चाहिए। समता की आवश्यकता, समता को उचित सिद्ध करने के लिए राजनीतिक पुरुष का उदाहरण देखा जा सकता है। राजनीतिक पुरुष का मतलब यहाँ पर नेता से है, कोई एमएलए एमपी नेता जो होता है उससे है। समय और विषय की जानकारी के अभाव में अपनी जनता से उसकी आवश्यकताओं और क्षमताओं के आधार पर अलग अलग व्यवहार नहीं कर पाता, क्योंकि हर किसी राजनेता के पास में इतना टाइम नहीं होता कि वो घर घर जाके किसी का कल्याण करे। लेकिन हाँ, अगर उसके पास में कोई आता है हेल्प लेके, तो उसको बिना जाति पाति पूछे, बिना किसी धर्म की बात करे, उसका हेल्प करनी चाहिए, बिना कोई भेदभाव करे, ठीक है। उस समय वह सबके साथ व्यवहारिक सिद्धांत अपनाकर एक समान व्यवहार करता है। मानवता की दृष्टि से समाज को दो वर्गों में बांटना संभव नहीं है, न वर्गीकरण ही संभव है। ये वह ये समान व्यवहार इसलिए नहीं करता कि समाज में सभी मनुष्य समान होते हैं। समता यद्यपि कल्याण की बात है, परंतु राजनीतिज्ञ के लिए समान करना ही व्यवहारिक है और यही उसका व्यवहार की कसौटी है। मतलब उसको हमेशा, क्योंकि लाखों लोगों के बीच में, लगभग दस लाख के बीच में, कम से कम दस लाख की पॉपुलेशन पर एक एमएलए खड़ा होता है, ठीक है, उतनी बड़ी जनसंख्या के ऊपर एक प्रतिनिधित्व करता है, तो उसको सबका समान नज़र से देखना बड़ी हक है। हाँ, घर घर जाके हेल्प नहीं कर सकता, लेकिन अगर उसके पास में कोई आता है तो बिना निष्पक्ष भाव से, बिना किसी के भेदभाव किए उसको हेल्प करनी चाहिए, ठीक है। तो छोटा सा पार्ट का सारांश है, थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड लैंग्वेज इसलिए क्योंकि पॉलिटिकल साइंस की तरह है, ठीक है। व्याख्या में बातें कवर हो जाएगी, रही फी कसर प्रश्न उत्तर में पूरी हो जाएगी, ठीक है। तो ये था अपना पार्ट सारांश। ओके।